हाय दोस्तों, T for channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप Snapchat में एक अकाउंट या आईडी कैसे आप बना सकते हैं या फिर ओपन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, कैसे Snapchat में अकाउंट एक क्रिएट करेंगे आज की वीडियो में सीखेंगे। तो दोस्तों Snapchat account बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है और प्ले स्टोर में जा करके इस एप्लीकेशन को आपको सर्च कर लेना है Snapchat लिख करके। और जैसे ही आप Snapchat लिख के सर्च करेंगे आपके सामने Snapchat आ जाएगा। इसको आप अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए इंस्टॉल हमने कर लिया है, अब इसको हम ओपन में क्लिक करेंगे। तो जैसे ही दोस्तों आप फर्स्ट टाइम इसको ओपन करते हैं तो आप आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस यानी कि इस तरीके का पेज आपको दिखाई देता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिलते हैं। सबसे फर्स्ट में आपको लॉगिन का ऑप्शन मिलता है और सेकंड नंबर पे आपको साइन अप मिलता है। अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको साइन अप करना है यानी कि नया अकाउंट बनाना है तो साइन अप में क्लिक करेंगे। अगर ऐप आप पहले से यूज़र हैं तो आपको लॉगिन में करना है, आप अपना पासवर्ड और ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर डालने के बाद। तो चलिए मैं न्यू अकाउंट बनाना सिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे साइन अप में क्लिक करेंगे। जिस दोस्तों आप साइन अप में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा और ऊपर में get started enable app permission to make sign up easy. तो यहाँ पे नीचे कंटिन्यू करेंगे और यहाँ पे परमिशन दे देंगे, अलाउ कर देंगे, अलाउ कर देंगे। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे आपको सबसे फर्स्ट में बोला जा रहा है कि फर्स्ट नेम डालने के लिए और यहाँ पे लास्ट नेम। तो चलिए यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम हम डाल लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे हमने अपना फर्स्ट नेम डाल लिया और यहाँ पे आपका नाम, नाम का फर्स्ट नेम डालिए और लास्ट नेम में आप अपने नाम का सर नेम डाल दीजिए। उसके बाद क्या करना है, आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता होगा साइन अप एंड एक्सेप्ट लिखा हुआ। तो जो साइन अप एंड एक्सेप्ट लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप साइन अप एक्सेप्ट में क्लिक करिएगा अब आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। अब आपको यहाँ पे बोल रहा है कि बर्थडे सेलेक्ट करने के लिए, तो व्हेन इज़ योर बर्थडे, यहाँ पे आपको बर्थडे सेलेक्ट करना है। और सेलेक्ट करने का तरीका क्या है कि यहाँ पे जो आपको ऊपर नीचे करना है इसको डेट को, ओके, यहाँ पे आपको डायरेक्ट डेट नहीं डाल सकते, यहाँ पे ऊपर नीचे करेंगे। आ, तो यहाँ पे चलिए हम अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेते हैं। हम्म, अब इसके बाद यहाँ पे डेट सेलेक्ट करना है किस डेट को, और उसके बाद यहाँ पे ईयर सेलेक्ट करना है। उसके बाद क्या करना है, आपको ऊपर में ये कंटिन्यू का ऑप्शन है, इसमें आपको क्लिक करना है। जिस दोस्तों आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तो अब आपको पूछ रहा है कि योर यूज़र नेम, यानी कि जो आपका यूज़र नेम रहेगा जब आपका इंस्टाग्राम पेज ये सॉरी यहाँ पे आपको Snapchat यूज़र नेम कोई पेज देखेगा तो आपको ये नाम आपका शो होगा। तो अब आप चाहते हैं ये नाम शो कराना तो ये कंटिन्यू में नीचे क्लिक करेंगे। अगर आप कुछ इसमें चेंजेस करना चाहते हैं तो चेंज माय यूज़र नेम में क्लिक करेंगे। तो मैं यही रहने देना चाहता हूँ, इसलिए कंटिन्यू में हम क्लिक करेंगे। जिस दोस्तों आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे इस प्रकार का पेज खुलेगा और यहाँ पे बोल रहा है कि सेट अ पासवर्ड, यानी कि आप एक पासवर्ड सेट करें जिसमें your password should be at least eight characters, यानी कि आ कम से कम इसमें आपको आठ नंबर्स के पासवर्ड बनाने हैं।
और पासवर्ड कैसे बनाइएगा, आप अपने नाम के कुछ लेटर्स यूज़ कीजिए और कुछ नंबर्स यूज़ कीजिए और कुछ सिंबल्स यूज़ कीजिए, यानी कि हैशटैग, कॉमा वगैरह, जिससे कि आपका पासवर्ड जो है ना दोस्तों स्ट्रॉन्ग हो जाए। तो चलिए हम अपना पासवर्ड क्रिएट यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि देख रहे हैं हमने अपना पासवर्ड डाल दिया। अब यहाँ पे नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इसमें क्लिक करेंगे। जिस दोस्तों आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तो आपका प्रोसेस आगे बढ़ेगा और यहाँ पे अब आपको बोला जा रहा है कि what is your mobile number, sign up with email instant. तो यहाँ पे क्या करना है, आपको एक मोबाइल नंबर देना है जिससे आपको ये जो Snapchat है आपको कंफर्म करेगा कि ये आपका मोबाइल है और उसके ऊपर एक कंफर्मेशन कोड भेजा जाता है जो कि वन टाइम पासवर्ड समझ लीजिए। तो चलिए यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देते हैं। जैसे आप अपना मोबाइल नंबर डालिएगा उसके बाद नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इसमें आपको क्लिक करना है। जिस दोस्तों आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बोल रहा है कि एंटर कंफर्मेशन कोड। अगर आपके मोबाइल में सिम लगा हुआ रहेगा तो खुद ब खुद कोड एक्सेप्ट कर लेगा। अगर आपके दूसरे मोबाइल में सिम है तो वहाँ से कोड को आपको इसमें डाल देना है। अब यहाँ पे नीचे कंटिन्यू लिखा हुआ है तो कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको फाइंड योर फ्रेंड्स को अगर ढूंढना है तो कंटिन्यू के ऊपर नीचे क्लिक नीचे क्लिक करेंगे। अगर आप अपने फ्रेंड को अभी नहीं ढूंढना चाहते हैं तो यहाँ पे स्किप में क्लिक कर दीजिए। अब आपका ये जो Snapchat है वो पूरी तरीके से ओपन हो रहा है। यहाँ पे टर्न ऑन कर देंगे और यहाँ पे अलाउ कर देंगे रिकॉर्ड्स वगैरह सारा चीज़, और यहाँ पे अलाउ कर देंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा Snapchat पूरी तरीके से ओपन हो चुका है, कैमरा वगैरह। और दोस्तों इस तरीके से आप चाहें तो Snapchat को बड़े आसान तरीके से आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो अब आपको ऊपर में ये देखिए, यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे जो रेड आइकन बना हुआ है इसमें आप क्लिक करते हैं तो आपका पूरा Snapchat का आपका पूरा प्रोफाइल दिखाई देगा और यहाँ पे सारा चीज़। तो दोस्तों इस तरीके से आप चाहें तो Snapchat में एक अकाउंट बना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन जरूर दबाएगा। तो मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।